नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 9 Pro पर ईयरफोन जैक प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों ईयरफोन जैक प्रॉब्लम, ठीक है, वो किस वजह से आते हैं? तो दोस्तों ज़्यादातर ये प्रॉब्लम जो है आपको डस्ट के वजह से आते हैं, या फिर कभी-कभी जो है उसके अंदर पे आ, कुछ कॉपर वायर वगैरह चला जाते हैं, तो उस वक्त भी दोस्तों प्रॉब्लम आ जाते हैं, ठीक है। यदि फिर आप कुछ ना कुछ कर देते हैं उस ईयरफोन प्लग के अंदर पे, तब भी दोस्तों आपको प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। जैसे कि दोस्तों ईयरफोन के जगह पर आप कुछ आ, जो है आप दोस्तों मान लीजिए कील वगैरह भर देते हैं, ठीक है, उस ईयरफोन प्लग में, तो दोस्तों कभी-कभी क्या हो जाते हैं वो डैमेज हो जाते हैं यदि आप ऐसा कुछ भी करते हैं हरकत अपने डिवाइस के साथ में, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना है, तो उससे आपका प्रॉब्लम बढ़ सकते हैं। तो दोस्तों हेडफोन जैक का जो प्रॉब्लम है वो दोस्तों सॉफ्टवेयर के वजह से आते हैं या तो फिर हार्डवेयर के वजह से आ जाते हैं। कभी-कभी डिवाइस के अंदर पे जब शॉर्ट सर्किट वगैरह होते हैं तब दोस्तों आपके कनेक्शन वो है चले जाते हैं, ठीक है। तो ये सब दोस्तों रीज़न से ईयरफोन जैक प्रॉब्लम किस वजह से आते हैं, तो आपको ये सब जानना है होगा, ठीक है। तो इससे आपको थोड़ा बहुत नॉलेज भी मिल जाएगा कि ईयरफोन का जैक प्रॉब्लम करे तो किस वजह से कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को भी हम बिना देर के हुए शुरू कर लेते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक जरूर करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये जैक का जो प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है, अब दोस्तों दूसरा ईयरफोन जैक जो है आप भर के देख सकते हैं, ठीक है। ईयरफोन जैक जो है आप दूसरा भी भर के देख सकते हैं। इससे क्या होगा दोस्तों, अगर आपका जो ईयरफोन है वो ख़राब होगा तब भी दोस्तों आपका जो दूसरा वाला है वो काम कर जाएगा, ठीक है। तो आप ये कर सकते हैं, या तो फिर आपका जो ईयरफोन अभी आप रिसेंटली यूज़ करें उसको दूसरे फ़ोन पर प्लग करके देखें, दूसरे फ़ोन पर काम कर रहे हैं आपके फ़ोन पे काम नहीं कर रहे तो हो सकता है आपके डिवाइस में कुछ प्रॉब्लम हो। अगर दूसरे फ़ोन पे भी काम नहीं करे तो दोस्तों आपके जो ईयरफोन है वही प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो आप ईयरफोन को बदल लीजिए, प्रॉब्लम ही सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। मान लीजिए उस दूसरे फ़ोन पे ईयरफोन काम कर रहे है और आपके ही नहीं कर रहा है, तो दोस्तों आपको करना क्या क्या होगा। सबसे पहले तो दोस्तों ईयरबड वगैरह लेके आप जो है अपने ईयरफोन प्लग को साफ़ करके देखिए, ठीक है। तो उससे क्या होगा, कचरा वगैरह रहेगा तो भी निकल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर आप ये करके सबसे पहले तो देखिएगा, ठीक है, साफ़ वगैरह आपको करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट करके चेक कर लेना है। तो आप देखिएगा कि आपका प्रॉब्लम जो है वो फिक्स हो रहा है या नहीं हो रहा है। यदि फिक्स हो जाता है प्रॉब्लम ठीक है, नहीं होते साफ वगैरह करने के बाद भी दोस्तों आप एक बार अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट करके ज़रूर देखें, ठीक है। सॉफ्टवेयर वगैरह अपडेट करके देखिए, उससे आपका जो इशू है वो फिक्स ज़रूर हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों सॉफ्टवेयर आपको मदद करेगा प्रॉब्लम वगैरह फिक्स करने के लिए। साथ ही साथ दोस्तों यदि आपके डिवाइस पे ब्लूटूथ कनेक्शन वगैरह ऑन है, किसी डिवाइस के साथ कनेक्टेड है ब्लूटूथ, तो दोस्तों आपके ईयरफोन पे वॉइस नहीं आएगा, ठीक है। तो ब्लूटूथ वगैरह को ऑफ़ कर ले।
और साथ ही साथ दोस्तों सॉफ्टवेयर वगैरह अपडेट करके देखें, इससे आपका काम बन जाएगा और आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अपने ईयरफोन को अपने डिवाइस पे आपको जो है ये काम फटाफट करना होगा, ठीक है। एक बार फट फटक से जो है अपने जो ईयरफोन है उसको भर दीजिए अपने डिवाइस में और जल्दी से करके आप जो है उसको बाहर भी निकाल के देखिए, ठीक है। तो आपको ये जो काम है फास्ट से करना होगा, ईयरफोन को प्लग करके फटक से उसको बाहर निकाल के देखना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों दोबारा से एक बार आप इंसर्ट करके देखें, तो ऐसा करने से कभी-कभी क्या हो जाता है, फिक्स हो जाता है प्रॉब्लम्स वगैरह, ठीक है, और आपका इशू भी इसी प्रकार से फिक्स हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों ईयरफोन सेटिंग आप करके देखें तो उसके लिए आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे ऑप्शन मिल जाएगा, तो नीचे जाके आपको साउंड इफेक्ट सेलेक्ट कर लेना है। ये बटन को ऑन करके आप अपना हेडफोन सेलेक्ट कर दीजिए यहाँ पर, ठीक है। किस तरह का हेडफोन आप यूज़ कर रहे हैं सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद आप ट्राई करके देखिए, ठीक है। तो इससे दोस्तों कई बार प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। तो सिंपली आप दोस्तों इस तरह का जो इशू है आप इससे फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर सॉल्यूशन सेटिंग सब कुछ करने के बाद भी अगर प्रॉब्लम जो है सॉल्व नहीं हो पाते तो आपको दोस्तों करना क्या है, आप दोस्तों टेक्नीशियन के पास जाइए, अपने जो डिवाइस है उसको चेक करवाइए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर शॉर्ट सर्किट का अगर प्रॉब्लम भी है, ठीक है, तो वो फिक्स करके देगा। अदरवाइज़ दोस्तों आपका जो इशू है वो आप खुद से फिक्स नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो हेडफोन कनेक्शन अगर दोस्तों उसमें शॉर्ट सर्किट वगैरह हो जाते हैं कभी-कभी, क्योंकि दोस्तों आपका जो हेडफोन ईयरफोन रहते हैं वो उसका जैक जो है आपके चार्जर के सामने में होते हैं, ठीक है। तो उसके वजह से कभी-कभी प्रॉब्लम्स वगैरह हो जाते हैं। तो मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, तो आप दोस्तों एक बार टेक्नीशियन के पास जाके चेक करवा लीजिए, ठीक है, तो वो फिक्स करके देगा आपका प्रॉब्लम। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। पहले तो आप नॉर्मल सॉल्यूशन कीजिए, अगर सॉल्यूशन से काम नहीं बनते तो दोस्तों आप सिंपली टेक्नीशियन के पास ही चले जाइए, सबसे अच्छा यही रहेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.